तो राज्यसभा में BJP और उसके सहयोगी दलों ने मिलकर बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है। राज्यसभा चुनाव के लिए ये बड़ा फायदा BJP के झोली में जाता दिखाई दे रहा है। आप देख रहे हैं the news, आपके साथ मैं सृष्टि। चलिए आपको बताऊंगी कि राज्यसभा में BJP को पूर्ण बहुमत मिलने से क्या वाकई आसार दिखाई दे रहे हैं कि देश के जुड़े बड़े बिल पास होंगे। आपको बता दें, विनियोग बिल, ऐसे बिल जो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड हैं, वक्फ बोर्ड की संपत्तियों पर आधिकारिक तौर पर जो यहां पर कब्जा है उसको हटाने के लिए हो जाए, वक्फ संशोधन हो जाए, जम्मू कश्मीर को लेकर आगे सरकार की बड़ी मंशा, ऐसे बिल क्या पारित होंगे। और इस पर संशय जो बना हुआ था दर्शकों मिट गया। और इस संशय मिटाने में बड़े बड़े BJP के और उसके सहयोगी दलों के लोग शामिल हुए। महाराष्ट्र से एन सी पी के बात कर ली जाए, चाहे बिहार, असम और मध्य प्रदेश में बात करें, चाहे हरियाणा की बात करें, सभी जगह से यहां निर्विरोध भाजपा और उसके सहयोगी दल राज्यसभा के लिए चुन लिए गए हैं। और यही वजह है कि अब Modi सरकार को थोड़ी टेंशन कम होगी। आपको दर्शकों आंकड़े बता रही हूं, BJP ने एक सौ उन्नीस का आंकड़ा पार कर लिया है। राज्यसभा में ढाई सौ सदस्यों की जगह होती है, जिसमें से दो सौ अड़तीस पर होता है चुनाव, और बारह ऐसी सीट्स हैं जिसके लिए राष्ट्रपति खुद उनके नामों का आह्वान करती हैं। और इसके अलावा मनोनीत सदस्य चुने जाते हैं। चार सीटें जम्मू कश्मीर की खाली हैं। इन सब का आंकड़ा मिलाकर के BJP और उसके NDA सहयोगी को टेंशन थी कि भैया क्या होगा, लेकिन देखिए निर्विरोध कई ऐसे भाजपा के निर्वाचित सदस्य चुन लिए गए हैं। आपको बता दें यहां पर पहले सपोर्ट में, मतलब पहले जब भाजपा सहयोगी दलों के द्वारा बिल को पास करती थी तो बीजेडी यहां उड़ीसा में और वाई एस आर Congress यहां आंध्रा में, दोनों ने सहयोग दिया। इन दोनों अब सत्ता से बेदखल हो गए हैं। एक जगह BJP की सरकार है, एक जगह NDA की सरकार है। आंध्रा में तो आपने देखा गजब का हुआ, और उड़ीसा में BJP की सरकार बनी। हालांकि बीजू जनता दल से BJP के रिश्ते अच्छे हैं, अभी भी अच्छे हैं। और इन्हीं सब मद्देनजर अब देखा जा रहा है कि भाजपा और NDA कैसे बिलों को पास करेंगे। तो दर्शकों इसमें कोई if and but नहीं है, अब बड़े बड़े बिल आसानी से पास होंगे। राज्यसभा में BJP को बड़ा बहुमत मिल गया है और इससे INDI गठबंधन के होश उड़े। Congress पार्टी की सदस्यता बढ़कर थोड़ी जरूर हुई है, लेकिन इसमें अभी भी Congress पार्टी जो पिछले साल, पिछले एक दशक से कहीं ना कहीं यहां पर जो पूरा विपक्षी पार्टी, केवल Congress की मैं बात नहीं कर रही हूं, पूरे विपक्षी पार्टियों ने जो राज्यसभा में अपने आंकड़े को बना रखा था उससे सरकार को थोड़ी बहुत दिक्कत होती थी। लेकिन इस बार आपको बता दें सरकार को ज्यादा टेंशन थी क्योंकि BJP की सीटें कम आई लोकसभा में। इसके बावजूद भी आज ये फैसला बड़ा आया है कि राज्यसभा में BJP ने आराम से सहयोगी दलों को मिलाकर के अब बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है। तो सबसे पहले आपको सुनाते हैं हरियाणा से चुनी गई चौधरी का बयान। सुनिए जरा कैसे उन्होंने पीएम Modi, Narendra Modi का धन्यवाद ज्ञापन किया है और कहा है कि कैसे आगे सरकार की मंशा काम करने की है, प्रदेश के विकास की है। और यही वजह है कि अब बिहार हो और यहाँ पर असम हो, हरियाणा हो, मध्य प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, उड़ीसा हो, राजस्थान हो, त्रिपुरा हो, सभी जगह के निर्वाचित सदस्य ने साफ तौर पर यह कहा है कि हम राज्य को बड़ा फायदा पहुंचाने वाले हैं। सबसे पहले आपको ले चलूंगी किरण चौधरी के बयान।
आज जो निर्विरोध मुझे चुना गया है, भाजपा ने जो ये मान सम्मान मुझे दिया है, इसका मैं तहे दिल से सारा शीर्ष नेतृत्व की धन्यवाद करती हूँ। माननीय प्रधानमंत्री जी का, माननीय खट्टर साहब का, माननीय हमारे एच एम साहब जो हैं Amit Shah जी का, हमारे नड्डा साहब का और हमारे CM साहब का, सबका जो है शीर्ष नेतृत्व जो है बडोली जी हैं हमारे अध्यक्ष, सबका मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। और ये दर्शाता है कि किस तरह से भाजपा काम करती है। यही मैं Congress की कैंडिडेट बनके बीस साल पहले आई थी और मुझे मालूम था कितने पापड़ मुझे बेलने पड़े और उसके बावजूद जो है ये जो है षड्यंत्र करके मुझे हराया गया था। तो उस समय जो इनकी नीयत थी कि ये इसमें यहाँ पे ना आ पाए, वो जो है आज पूरा बीस साल बाद जो है ये बात पूरी हुई है। और जिस तरह से कुछ मुझे नहीं करना पड़ा, मुझे ये कह दिया गया कि आप अपने घर जाके बैठो, ये भाजपा का काम है, वो काम करेंगे। तो ऐसे होता है पार्टी का काम। और ऐसी पार्टी के साथ जुड़ने पर मुझे फक्र महसूस हो रहा है और पूरी तरह से दमखम के साथ मैं काम करूंगी।
Amit Shah ji, जे पी नड्डा साहब सहित NDA घटक दल के तमाम नेताओं के प्रति हृदय से धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। एक अवसर है मेरे लिए फिर से बिहार के सवालों को सदन में जाकर उठाने का। हर तरह से जो गरीबों से जुड़े मुद्दे हैं, जो पिछड़े अति पिछड़े दलित समाज से जुड़े मुद्दे हैं, जिसमें कॉलेजियम सिस्टम को समाप्त करने इत्यादि शामिल है, शिक्षा का सवाल, स्वास्थ्य का सवाल, नौजवानों के लिए रोजगार का सवाल, इन तमाम सवालों को उठाने का एक बड़ा अवसर है। तो सदन के अंदर इन सवालों को पहले भी हमने उठाया है और इस बार भी हम उठाएंगे।
सुना आपने पीएम Modi की तारीफ करते हुए हरियाणा से चुनी गई किरण चौधरी ने साफ कहा कि ये भाजपा की बड़ी जीत है। इसके अलावा आपको बता दें दर्शकों, एक बार मैं आपको नाम बताती हूं। बिहार से मनन कुमार मिश्रा, हरियाणा से किरण चौधरी, असम से BJP से मिशन रंजन दास और रामेश्वर तेली, इसमें बड़ा नाम उपेंद्र कुशवाहा का भी रहा बिहार से। आगे सुनिए, हरियाणा से किरण चौधरी, मध्य प्रदेश से केंद्रीय मंत्री जॉर्ज कुरियन और राजस्थान से रवनीत बिट्टू, महाराष्ट्र से धैर्यशील पाटिल, उड़ीसा से ममता मोहंता और राजस्थान से रवनीत बिट्टू जो मैंने आपको बताया, और त्रिपुरा से राजीव भट्टाचार्य जी का नाम शामिल है। तो जो सदस्य निर्वाचित हो गए हैं इनके सदस्यों के नाम मैंने आपको बता दिए हैं। अब चलिए एक बार बात करूंगी प्रमोद तिवारी, Congress के दिग्गज नेता, इसके लिए क्या कहते नजर आ रहे हैं।
सरकार भाजपा की चाहे केंद्र में हो चाहे प्रदेश में हो, ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के विरुद्ध है। कोई अगर ऐसा कार्य करे जो कानूनन अपराध है तो उस पर तो आप कार्रवाई कर सकते हैं।
लेकिन जिस तरीके से इसका दुरुपयोग किया जा रहा है, अभिव्यक्ति पर रोक लगाई जा रही है, पीड़ा पर रोक लगाई जा रही है, जो समस्याएं हैं उसको अभिव्यक्त न हो सके, ये प्रयास किया जा रहा है। मैं इसकी निंदा करता हूं और कहना चाहता हूं कि आजाद देश में अपनी कानूनी राय, अपनी कानूनन जो उचित है वो कहने की पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए। भाजपा के इस कदम की मैं निंदा करता हूं। पहली बात तो मेजॉरिटी नहीं हासिल की है, NDA की मेजॉरिटी है और वो भी अभी मेजॉरिटी से एक कदम दूर है। ये जो चुनाव हुए थे ये तो बाई इलेक्शन है, जहां जिसकी सरकार है वहां उसके एम पी चुन लिए जाते हैं। तो ये मध्य प्रदेश से आए हैं, हरियाणा से आए हैं या उन राज्यों से आए हैं जहां भाजपा की सरकार है, महाराष्ट्र है, बिहार है, NDA की सरकार। तो आज भी भारतीय जनता पार्टी बहुमत से बहुत दूर है, बैसाखी पे निर्भर है वो सहयोगों के, कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता।
तो देखिए, Congress को जाहिर सी बात है दिक्कत होगी, प्रमोद तिवारी को ही दिक्कत नहीं हो रही है, Congress के तमाम लीडर्स को दिक्कत हो रही है। राज्यसभा में कम से कम Congress ने सोचा था कि यहां हम बाजी मार ले जाएंगे, Modi सरकार तो कमजोर आई है। यही वजह है कि बार बार Congress पार्टी ये बैठकर ख्याली पुलाव पका रही थी, लेकिन ख्याली पुलाव पकाने के अलावा अब BJP ने बड़ी जीत हासिल कर ली है। इससे कोर वोटर्स BJP के भी खुश हैं, क्योंकि देखिए यहां पर थोड़ी टेंशन यूपी के चुनाव के बाद बढ़ी कि क्या होगा आगे, कैसे होगा आगे का काम, और यही वजह है कि अब यहां पर राज्यों से रिश्ते BJP मजबूत करती नजर आ रही है। एक बार चलिए आंकड़ों पर चलेंगे हम कि आंकड़े क्या कहते हैं। दर्शकों, नौ राज्यों की बारह सीटों पर उपचुनाव में सभी राज्यसभा उम्मीदवार निर्विरोध चुन लिए गए हैं। NDA ने ग्यारह और Congress ने एक सीट पर कब्जा जमाया है। BJP के नौ, एनसीपी यानी अजित पवार ग्रुप जो अभी BJP में शामिल हैं उनका एक, राष्ट्रीय लोक मोर्चा उपेंद्र कुशवाहा का एक और Congress का एक सदस्य निर्वाचित हुआ है। इसके साथ ही NDA को राज्यसभा में अहम विधेयकों को पारित कराने के लिए दूसरी पार्टियों पर निर्भर बिल्कुल नहीं रहना पड़ेगा, जो पहले होता था। पहले के डेट्स में हमने देखा, आपको मैंने बताया ना कि पिछले एक दशक से, मतलब दस सालों से ऐसे राज्यसभा में यहां पर बहुमत के आंकड़े को पार करना थोड़ा मुश्किल नजर आता था। आगे सुनिए, NDA को राज्यसभा में स्पष्ट बहुमत मिलने से सरकार को वक्फ विधेयक जैसे प्रमुख कानूनों पर मुहर लगवाने में सफलता मिल जाएगी, जिसे BJP के अगेंस्ट रही पार्टियां जैसे Congress, इसके साथ शरद पवार ग्रुप, uddhav thackeray, mamata banerjee, इसके साथ तेजस्वी यादव, ये सब अभी सख्ते में हैं, क्योंकि BJP के लिए चाह रहे थे कि राज्यसभा में इनकी स्ट्रेंथ कम हो जाए। और आपको बता दें, यहां पर कहा जा रहा है कि NDA ने पहली बार राज्यसभा में बहुमत हासिल किया है। दो सौ पैंतालीस सदस्यों की राज्यसभा में सभी आठ सीटें और खाली हैं, इनमें से चार जम्मू कश्मीर से और चार मनोनीत सदस्य से भरी जानी है। सदन की मौजूदा संख्या दो सौ सैंतीस है और बहुमत का आंकड़ा एक सौ उन्नीस है जो BJP ने पार कर लिया है। फिलहाल यहां पर राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन NDA के एक सौ बारह सदस्य हैं, छह मनोनीत सदस्यों और एक निर्दलीय सदस्य के समर्थन से आंकड़ा एक सौ उन्नीस तक पहुंच गया, जो कि बहुमत के आंकड़े से पार हो गया है। आप देखने वाली बात होगी इन तमाम राज्यसभा में जो राज्यसभा में यहाँ पर बिलों के अटकने से जो Congress को खुशी मिलती रही है, अब क्या खुशी मिलेगी इस पर देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल राज्यसभा की ये सीटें बहुत अहम हैं। सरकार के बड़े फैसले, आने वाले सौ दिनों का आंकड़ा, एक रोड मैप तैयार किया है Modi सरकार ने। अब देखने वाली बात होगी कि जनता के लिए Modi सरकार का बड़ा तोहफा राज्यसभा में बहुमत हासिल करने के बाद क्या होता है। आपकी क्या राय है? क्या आपको भी लग रहा है कि कहीं ना कहीं बिलों के पास होने से एक देश को नई ऊर्जा प्रदान होगी, चाहे जम्मू कश्मीर से ले लें या फिर वक्फ बोर्ड से ले लें? कमेंट प्लीज। बहुत शुक्रिया।